गर्मियाँ शुरू होते ही हम मार्केट से तरह तरह के फ्रूट जूस और फ्रूट क्रश खरीदते हैं। बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी स्ट्रॉबेरी का टेस्ट बहुत ही पसंद आता है। अगर आप भी मार्केट से पैक्ड स्ट्रॉबेरी क्रश खरीद कर लाते हैं तो इस बार आप पैक्ड स्ट्रॉबेरी क्रश ना लाकर घर पर ही स्ट्रॉबेरी क्रश बनाइए, क्योंकि आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आसान तरीके से घर पर ही सुपर टेस्टी स्ट्रॉबेरी क्रश बनाने की बहुत ही आसान सी Recipe. तो Monikazz Kitchen को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए बनाते हैं स्ट्रॉबेरी क्रश। तो इसके लिए मैंने ली है फ्रेश स्ट्रॉबेरी और यहाँ पर मैंने चार पैकेट लिए हैं। सबसे पहले हम इनको अच्छे से धो लेंगे। स्ट्रॉबेरी को कैसे धोना चाहिए और स्ट्रॉबेरी रेसिपी सीरीज़ चल रही है तो बहुत सारी स्ट्रॉबेरीज़ की Recipe मैंने चैनल पर डाली हुई हैं, आप उनको देख सकते हैं। स्ट्रॉबेरी को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। तो यहाँ पर मैंने एक किलो स्ट्रॉबेरी ली है। तो अब हम उसका ऊपर का हिस्सा काट देंगे और जो भी कोई ख़राब पीस होगा उसको भी निकाल देंगे। तो इस तरह से मेरे पास 800 ग्राम स्ट्रॉबेरी बची है, 200 ग्राम इसकी वेस्टेज निकल गई है। तो अभी 800 ग्राम से हम बनाने वाले हैं स्ट्रॉबेरी क्रश। तो सबसे पहले इनको छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। अक्सर स्ट्रॉबेरी को हम बहुत कम खाते हैं क्योंकि एक तो ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है और दूसरा इसमें से कई पीस खट्टे निकलते हैं, तो इस वजह से हम इसे बहुत कम खाते हैं। लेकिन आज जिस तरह से मैं इसे बनाने वाली हूँ, बिना प्रिजर्वेटिव के ही हम इसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो मैंने थोड़ा-थोड़ा इसको चटनी जार में डाला है और इसको अब ब्लेंड कर लेंगे। तो मैंने इसके पल्स पे करके ब्लेंड किया है ताकि ये ज़्यादा फाइन पेस्ट ना बने। तो हमें इसको थोड़ा सा दरदरा सा, थोड़ा मोटा सा ही रखना है क्योंकि हम इसे स्ट्रॉबेरी क्रश बनाने वाले हैं। तो अभी मैंने इसको थोड़े-थोड़ा पोर्शन करके दो तीन बैचेस में मैंने इसको क्रश कर लिया है। ब्लेंड करते टाइम बस इस बात का ध्यान रखें कि मिक्सी को रुक रुक कर चलाएं, एकदम से लगातार ना चलाएं, नहीं तो आपका एकदम फाइन पेस्ट बन जाएगा। मार्केट में एक क्रश मिलता है, एक होल क्रश मिलता है, तो आज मैं बनाने वाली हूँ होल क्रश। तो कुछ इस तरह से थोड़ा सा दरदरा सा मोटा सा हमने क्रश करना है, ब्लेंड करना है। तो सारी स्ट्रॉबेरी को मैंने इस तरह से ब्लेंड कर लिया है। अब इसमें डालेंगे चीनी। तो यहाँ पर मैंने इसमें साढ़े तीन सौ से लेकर चार सौ ग्राम तक के आसपास आप चीनी डालिए, क्योंकि स्ट्रॉबेरी थोड़ी सी कई बार खट्टी भी होती है, तो इतनी चीनी इसमें काफ़ी है। तो अभी मैंने इस बर्तन में डाल तो लिया, लेकिन ये बर्तन मेरे को थोड़ा सा छोटा लग रहा है, तो मैं इसको चेंज कर लेती हूँ। तो दूसरे पैन में मैंने इसको पलट लिया है और फिर मीडियम फ्लेम पर इसे गाढ़ा होने तक पकाएंगे। इसे बनाने में 10 से 15 मिनट ही लगेंगे। इसमें ना तो मैंने कोई कलर यूज़ किया है, ना ही मैं इसमें कोई प्रिजर्वेटिव यूज़ करूँगी, फिर भी ये बहुत ही सुंदर रेड कलर का, नेचुरली रेड कलर का बनेगा और इसे हम स्टोर करके भी रख सकते हैं।
तो अभी ये गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। उतनी देर में हम नींबू का रस निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने चार नींबू लिए हैं और उसको निचोड़ लिया है। तो हमें एक टेबल स्पून नींबू का रस चाहिए। अगर नींबू के रस में कोई रेशे हों तो आप उसे छान लें। तो इधर स्ट्रॉबेरी क्रश भी गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। थोड़ा सा और गाढ़ा होने देंगे। तो अभी स्पैचुला पर आप देख सकते हैं कि स्पैचुला पर ये थिकनेस आपको दिख जाएगी, ये कोटिंग सी दिखने लगती है। तो अभी हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून स्ट्रॉबेरी एसेंस का। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप डाल लें, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं, इससे थोड़ा सा फ्लेवर और बढ़ जाएगा। इस बार गर्मियों में आप इस Recipe को ट्राई ज़रूर करें। एक बार स्ट्रॉबेरी क्रश बनाकर घर पर रख लें। आप इसे आइसक्रीम में, शेक में, या लस्सी में या फिर किसी ड्रिंक में यूज़ कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह का गाढ़ा होने देंगे और अब हम इसमें एक टेबलस्पून लेमन जूस डाल देंगे। और लेमन जूस डालने के बाद सिर्फ इसे एक मिनट के लिए पकाएंगे, बहुत ज़्यादा देर के लिए इसे नहीं पकाना। तो आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह का गाढ़ा होने तक मैंने इसे पकाया है। तो अभी हम गैस को ऑफ कर देंगे, क्योंकि इसे जब हम ठंडा होने के लिए रखेंगे ये थोड़ा सा और थिक हो जाएगा। तो अभी इसे गैस से उतार कर ठंडा होने देंगे। तो कुछ इस तरह का टेक्सचर इसका आना चाहिए। तो ये होल स्ट्रॉबेरी क्रश है और अब हम इसे किसी भी साफ कंटेनर में डालकर स्टोर कर सकते हैं। इसे पूरी तरह से ठंडा होने दें, फिर किसी भी कांच के साफ जार में डालकर आप इसे फ्रिज में रख लें और फिर जब चाहें आप इसे यूज़ कर सकते हैं। आप इस Recipe को ट्राई ज़रूर करें। तो इस तरह से कांच के कंटेनर में डालकर इसे फ्रिज में रख लें। तो आप इसे तीन से चार महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, लेकिन ये तीन से चार महीने आपके पास बचेगा ही नहीं, उससे पहले ही ये ख़त्म हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। आपको स्ट्रॉबेरी क्रश की Recipe कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर आपको ये Recipe अच्छी लगी हो तो इस Video को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching my video. मिलती हूँ एक और नई Recipe के साथ, तब तक के लिए देखते रहें Monikazz Kitchen.